Everyone, welcome to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे हो गए। अभी मुझे जाना है किसी के घर और मैं रेडी वेडी हो गई थी और बाल देख के तो दिमाग की दही हो जाती है मेरे। जब भी मैं अपना हेयर वॉश करती हूँ ना, सही बता रही हूँ मैं, मेरे बाल इतने ज़्यादा फ्रिजी फील होने लग जाते हैं, मतलब ना उड़े उड़े से लगते हैं मुझे मेरे बाल, कभी भी ना मैनेजेबल नहीं लगते हैं। तो मैंने आज सोचा कि चलो straightening करती हूँ और आप देख सकते हो कितनी प्यारी straightening हुई है मेरी। आज मैंने जो straightener यूज़ किया है वो है नया नया मुझे रिसीव हुआ है ये Agaro ब्रांड की तरफ से, तो मैंने इसे यूज़ किया है। इसकी पता है सबसे अच्छी बात क्या है, नॉर्मली जो मैं straightener हम लोगों के पास होता है वो वाला यूज़ करती हूँ, बट मुझे वो बहुत अनकंफर्टेबल फील होता है। बट इसकी अच्छी बात यह है कि ये कॉम एप्लीकेटर के साथ है, मतलब नॉर्मल आपको कुछ मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे हम लोग कंघी करते हैं ना अपने बालों में, सेम वही करते रहना है आपने, और इसकी हीट से आपके बाल स्ट्रेट हो जाते हैं। मतलब ये बिगनर्स के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। मैं खुद बिगनर हूँ, मैं अपने बालों में कभी भी हीटिंग टूल्स को यूज़ करना प्रेफर नहीं करती हूँ। straightening वगैरह तो सालों हो गए होंगे मुझे, मैंने शायद दो साल या तीन साल पहले एक straightener की वीडियो बनाई थी, उसी टाइम लास्ट टाइम किया होगा, उसके बाद मैंने straightening भी नहीं करी है। मुझे ना थोड़ा सा अनकंफर्टेबल फील होता है और लेजीनेस भी होती है कि यार कौन पंद्रह मिनट लगाएगा। अभी मैं अगर बात करूँ तो मैंने सिर्फ पाँच मिनट में अपने बालों को स्ट्रेट कर लिया है, कोई पार्टीशन करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ नहीं किया है मैंने कि मैं आपको बोलूँ यहाँ से यहाँ बांध लो और नीचे के कर लो पहले, वरना नीचे के बाल नहीं होंगे, क्योंकि होता यही है प्रॉब्लम, हमें यही फेस करनी पड़ती है नॉर्मल straightener के साथ कि बहुत सारे पार्टीशन करने पड़ते हैं, कम से कम दस पार्टीशन करने पड़ते हैं, छोटे छोटे पार्टीशन में आपको बाल स्ट्रेट करने पड़ते हैं। बट इसमें ऐसा नहीं है। देखो मैंने अभी इसे चार्जर पे लगा रखा है तो ये चार्जिंग की लाइट ब्लिंक कर रही है। जैसे ही मैं इसे ऊपर वाला जो बटन है ना दबाऊंगी तो ये स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पर आपको प्लस और माइनस, टेम्परेचर हाई और लो करने के ऑप्शन मिलते हैं। मैंने फर्स्ट नंबर को यूज़ किया है, मतलब अभी तो देखो यहाँ पे आपको चार लाइट्स पांच लाइट दिख रही हैं। जैसे जैसे मैं माइनस का बटन दबाऊंगी तो ये अभी सिंगल लाइट बची है। बस मैंने सबसे कम टेम्परेचर पे इसे यूज़ किया है क्योंकि मेरे बाल ना तो बहुत ज़्यादा मोटे हैं कि उन्हें बहुत ज़्यादा मेहनत लगे। जैसे जैसे आपके बाल होते हैं ना, चाहे वो मोटे हों चाहे वो कर्ली हों, उसके लिए आप अपना टेम्परेचर सेट कर सकते हो बालों के लिए। मैं अपने बालों को कम से कम हीट देना चाहती थी, फिर भी पाँच मिनट में मेरे बाल स्ट्रेट हो गए हैं बिल्कुल। तो मुझे नहीं लगता कि बहुत ज़्यादा टेम्परेचर आपको बढ़ाने की ज़रूरत है। इस तरीके के straightener पता है कर्ली बाल जिनके हैं ना उनके लिए बहुत अच्छे हैं, क्योंकि वो फ्लैट straightener जो होते हैं ना वो थोड़े से अनकंफर्टेबल होते हैं यूज़ करने में। ये कॉम्ब एप्लीकेटर के साथ है तो जैसे आप कंघी कर रहे हो सेम वैसे ही आपने इसे यूज़ करना है। जैसे कि मैं आपको दिखा देती हूँ इस तरीके से तो इसे यूज़ करना बेहद आसान है और रिजल्ट्स आप देख सकते हो। मैं आपको अपनी बिफोर पिक्चर दिखा देती हूँ और आफ्टर पिक्चर दिखा देती हूँ। कमाल के रिजल्ट्स हैं, कमाल के। विद इन फाइव मिनट्स बिल्कुल लुक ही मेरा चेंज हो गया है। मैंने कुछ मेकअप ऐसा नहीं किया है, बेस में सिर्फ फाउंडेशन स्टिक को यूज़ किया है, लाइनर लगाया है और लिपस्टिक लगाई है और I am ready to go. <laughs> मतलब पूरा लुक चेंज कर दिया, बाल स्ट्रेट हो गए, बस पूरा लुक चेंज हो गया। तो चलो फिर मैं आपको थोड़ा सा इसके बारे में बताती हूँ कैसे मैंने इसे यूज़ किया है और कैसे सिंपली आप इसे यूज़ कर सकते हो वो बताती हूँ। इसके साथ आपको क्या-क्या मिलता है वो भी मैं आपको बताती हूँ क्योंकि वो बहुत ज़रूरी है। मैनुअल वगैरह आपको इसके साथ मिल जाता है क्योंकि कई बारी ना हम लोग कुछ पॉइंट भूल जाते हैं या कुछ पॉइंट आपको चाहिए कि भाई स्पेशल कोई पॉइंट पता होना चाहिए, तो उसके लिए मैनुअल का होना बहुत ज़रूरी है। तो चलो फिर अब मैं आपके साथ इसकी वीडियो शेयर करती हूँ।
क्या आपके साथ भी ऐसा होता है कहीं जाने के लिए तैयार और बालों का चिड़िया का घोंसला बना हुआ होता है? हमें चाहिए वही एक straightener जिससे हमारे बाल लगे मैनेजेबल। मुझे भी चाहिए ऐसा एक straightener. मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ Agaro hair straightener comb. Model number है इसका H S B two one zero seven. इसे यूज़ करना बेहद आसान है। मैं आपको इसे अनबॉक्स करके दिखा रही हूँ और मुझे ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। नॉर्मल hair straightening करते हैं ना जिससे हम वो फ्लैट आयरन होती हैं, उसे यूज़ करना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है, बट इसे तो यार ये कॉम्ब है, जैसे आप कंघी करते हो ना अपने बालों में, सेम वैसे ही करना है। इसकी वायर बहुत लंबी मिलती है आपको और इसकी वायर की एक ख़ास बात है कि ये ना 360 डिग्री पे रोटेट हो जाती है, मतलब जहाँ चाहो वहाँ मुड़ जाएगी। तो यूज़ करते वक्त आपको पूरा प्लग अपने साथ घुमाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। यूज़ करना बहुत आसान है। मैं आपको अभी यूज़ करके दिखाती हूँ। विद इन फाइव मिनट्स मैंने अपने बालों को स्ट्रेटन अप कर लिया है इससे। अब मैंने इसे स्विच ऑन कर लिया है। सबसे ऊपर आप देखोगे ये बटन है, जैसे ही आप इसे दबाते हो, नॉर्मली जैसे आप इसे चार्जिंग पे लगाते हो तो आपको एक लाइट ब्लिंक होती हुई दिखती है। ऊपर नीचे की तरफ आपको प्लस और माइनस के बटन दिख रहे हैं टेम्परेचर कंट्रोल करने के लिए। जैसे आपके बालों की थिकनेस है उसके हिसाब से आप इसे यूज़ कर सकते हो। मेरे बाल बहुत ज़्यादा भारी नहीं है और मैं सबसे कम टेम्परेचर को यूज़ करना चाहती थी, तो मैंने वन नंबर पे ही इसे सेलेक्ट किया है। आप चाहो तो इस तरीके से पार्टीशन कर सकते हो, क्योंकि हमें तो आदत है ना भाई नॉर्मल straightener यूज़ करने की, बट मैं इस तरीके से नहीं करने वाली हूँ क्योंकि ये कॉम्ब एप्लीकेटर के साथ है, तो इसे यूज़ करना बेहद आसान हो जाता है। मैं सिर्फ इस तरीके से जैसे हम लोग कंघी करते हैं ना अपने बालों में, बस वैसे ही करूँगी इसको। पहले मैं अपने बालों में अच्छे से ब्रश कर लूँगी ताकि वो बिल्कुल अच्छे से सुलझ जाएँ और गीले बालों पे बिल्कुल भी यूज़ मत कीजिएगा इसको। ये आप देख सकते हो इसमें कॉम्ब है ये, और इसकी वजह से ना आपके बाल बहुत अच्छे से और एक एक बाल स्ट्रेट हो जाता है। देखेंगे आप, मैं आपको दिखा देती हूँ। प्लस और माइनस का यहाँ से आप टेम्परेचर अपने हिसाब से सेट कर सकते हो और इसकी वायर 360 डिग्री पे पूरा घूम जाती है, तो आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं करेगी। मुझे इसकी ये बात बहुत अच्छी लगी। अब मैं आपको थोड़ा सा इसे नज़दीक से भी दिखा देती हूँ। पैकेजिंग तो इसकी कमाल की थी ही, ये प्रोडक्ट बहुत ही ब्यूटीफुल है। जब चार्ज करते हो ना आप तो इस तरीके से ब्लू लाइट ब्लिंक होती है। सबसे ऊपर पावर का बटन है और यहाँ पर पाँच स्टेप्स आपको मिल जाते हैं। फर्स्ट स्टेप की अगर मैं बात करूँ जो मैंने यूज़ किया था, देखिए आप टेम्परेचर प्लस माइनस कर सकते हो। One light means first stage, इसमें आपको 130 डिग्री सेल्सियस की हीट मिलती है। आप अपने बालों को स्ट्रेट कर सकते हो। अगर आपके बाल बहुत सॉफ्ट हैं और पतले हैं तो उसके लिए ये परफेक्ट होने वाला है। सेकेंड गियर में आपको 145 डिग्री मिलते हैं। ये अगर आपके ट्रीटेड हेयर हैं या फिर बहुत ज़्यादा फ्रीजी हेयर हैं तो उसके लिए बहुत अच्छा है। थर्ड और फोर्थ अगर आपके थोड़े से कर्ली बाल हैं उसके लिए बहुत अच्छा है। और फिफ्थ और सिक्स्थ गियर आपको मिलता है अगर आपके बहुत ही मोटे बाल हैं, बहुत ही कर्ली बाल हैं, तब आपको चाहिए। बेसिकली टेम्परेचर चेंज हो रहा है। फर्स्ट गियर में 130 डिग्री सेल्सियस आपको मिलता है, सेकंड में आपको मिलता है 145, थर्ड और फोर्थ में 160 और 175 और फिफ्थ और सिक्स्थ में 190 से 200 डिग्री सेल्सियस तक आपको टेम्परेचर मिलता है। मतलब आप अपने बालों में कितना टेम्परेचर देना चाहते हो उस हिसाब से अपने प्लस और माइनस को यूज़ करना है। मैंने फर्स्ट गियर यूज़ किया था और फाइव मिनट मुझे मैक्सिमम लगे होंगे और बहुत आसान था इसे यूज़ करना। बिलीव मी, देखो आप, मैं सिर्फ अपने बालों में जैसे हम कंघी करते हैं बस वही कर रही हूँ और मैंने कुछ भी नहीं किया है। नॉर्मली हम लोग straightening करते हैं ना, उसमें प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा ये होती है कि ऊपर ऊपर से हम कर लेते हैं, नीचे के बाल छूट जाते हैं, तो उसके लिए हमें पार्टीशन लेना पड़ता है। यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है। हाँ, मैं आपको ज़रूर बोलूँगी कि जब आप भी कभी भी इस तरीके के स्ट्रेटनर्स को यूज़ करते हो ना, अंदर से बाहर की तरफ भी किया करो, उससे क्या होता है आपको वॉल्यूम बहुत अच्छा मिलता है। जैसे मैं ऊपर से नीचे की तरफ तो कर रही हूँ, अंदर से बाहर की तरफ भी करूँगी, उससे क्या होगा, उससे आपको बहुत अच्छा वॉल्यूम मिल जाएगा। बस आपने कंघी करते रहना है और आपके बाल हो जाएंगे बिल्कुल स्ट्रेट। अच्छा, कुछ लोग सोचेंगे कहीं ये बहुत भारी तो नहीं है। भाई अगर मैं इसका वेट बताऊं तो 386 ग्राम इसका वेट है। पावर ये यूज़ करता है 45 वॉट. बहुत ही हल्का फुल्का होने वाला है और बहुत ही मस्त काम करता है। इसमें दिया गया है ऑटो शट ऑफ, मतलब करते करते अगर आपको लगे कि भैया ये बहुत ही गर्म खुद तो नहीं हो जाएगा, डर लगता है ना हमें, तो ये ऑटो शट ऑफ मिलता है, तो ये खुद ही बंद हो जाएगा। अगर आपको लगे कि ये ज़्यादा गर्म फील हो रहा है तो आप ग्लव्स पहनकर भी इसे यूज़ कर सकते हो। वैसे इसका डिज़ाइन पैडेड होने वाला है तो इसे यूज़ करना और ग्रिप करना बहुत ईजी है। इसे यूज़ करने से ना एक चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगी कि मेरे बालों में जो फ्रिजीनेस थी वो भी ख़त्म हो गई। देखो मैं अंदर की तरफ से कर रही हूँ ना, मेरे बालों में देखना कितना अच्छा वॉल्यूम दिखेगा। यूज़ करना बेहद आसान है इसको, जैसे कि मैं यूज़ कर रही हूँ। और देखो वॉल्यूम आप देख सकते हो, मेरे बाल वरना बहुत हल्के हैं, बहुत हल्के फील होते हैं मुझे, बट इसे मैंने यूज़ किया है इस ट्रिक की मदद से अंदर से बाहर की तरफ, और वॉल्यूम आप देख सकते हो।
इससे मेरे बालों में फ्रीजीनेस भी कम हुई है। इसकी आपको एक साल की Warranty भी मिलती है, पांच हीट सेटिंग्स मिलती हैं, तो आप अपने हेयर टाइप के हिसाब से यूज़ कर सकते हो। नॉर्मल जो straightener होता है ना, उससे आप जब कर्ली बालों में या वेवी बालों में यूज़ करते हो ना तो बहुत मुश्किल हो जाता है स्ट्रेट करना, बट इसकी मदद से आप बहुत ही आसानी से उन्हें भी स्ट्रेट कर सकते हैं। तो आपसे बातें करते करते पाँच मिनट के अंदर अंदर मैंने अपने सारे बाल स्ट्रेट कर लिए हैं और बहुत अच्छी लुक आती है बाल स्ट्रेट करके ना। मतलब आप कितना भी अच्छा मेकअप कर लो, अगर आपने बाल अच्छे से नहीं बनाया ना, वो बिल्कुल बिखरे बिखरे बाल सारी लुक ख़राब कर देते हैं। तो बहुत ही बढ़िया लुक आई है, आपको कैसी लगी मुझे बताना।
अगर ये वीडियो आपके लिए थोड़ा सा भी हेल्पफुल रहा है, थोड़ा सा भी आपको पसंद आया है, तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाएंगे। और कैसी लग रही हूँ मैं स्ट्रेट बालों में, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं बहुत ज़्यादा straightening वगैरह तो करती नहीं हूँ, बट हाँ अगर अच्छी लग रही हूँ तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और हाँ, इसका लिंक मैंने आपको दे दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ट्राई करना चाहते हो तो डेफिनेटली ट्राई आप इसे कर सकते हो। Thank you, thanks for watching, bye.